नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ah study I A S परिवार में। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि एच डी मेंस प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जिसके अंदर हम क्लास लेते हैं और क्लास के अंदर दो क्वेश्चन जो है वो कवर किए जाते हैं, किसी न किसी सब्जेक्ट से संबंधित होते हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मेंस के क्वेश्चन किस आधार पर लिए जाते हैं। यदि आप रेगुलर रूप से हमारी क्लासेज नहीं लेते हैं तो ये क्वेश्चन उठता है। यहां से जो क्वेश्चन लिए जाते हैं वो किसी सब्जेक्ट से संबंधित होते हैं, जैसे कि हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है। और यदि आप आई ए एस की तैयारी कर रहे हैं तो चारों जी एस पेपर के प्रत्येक सब्जेक्ट को यहां पर हम कवर कर रहे हैं, कैसे क्वेश्चन आंसर के हिसाब से। यानी कि किसी भी सब्जेक्ट के किसी भी टॉपिक से दो क्वेश्चन लिए जाते हैं और उनको हम कवर करते हैं, देखते हैं कि इनको कैसे लिखा जाना चाहिए, हमें क्वेश्चन को कैसे समझना चाहिए, कैसे उसकी शुरुआत करनी चाहिए और कौन कौन से पॉइंट जो है उस क्वेश्चन का आंसर देते हुए हम लिख सकते हैं, बता सकते हैं कि हाँ ये वो पॉइंट है जिनको हम देके इसका क्वेश्चन का आंसर जो है वो हम लिख सकते हैं और एक अच्छा आंसर दे सकते हैं। हमारा प्रस्तुतिकरण कैसा है, उसमें प्रवाह कैसा है, ये चीजें मैटर करती है। हमारा निष्कर्ष कैसा होना चाहिए, कैसे हमें शुरुआत करनी चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चन जो है दिमाग में उठते होंगे जब भी आप आंसर राइटिंग के बारे में सोचते होंगे कि हाँ मुझे आंसर राइटिंग करनी है और मुझे आंसर राइटिंग सीखनी है, या फिर मैं कर रहा हूं, उस पर मैं काम कर रहा हूं, मैं आंसर राइटिंग करता हूं। सबके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन उठते हैं कि कैसे क्वेश्चन की शुरुआत कैसे करनी चाहिए। पॉलिटी का क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, उनकी शुरुआत हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया है, वो फैक्चुअल है या अन्य तरीके से पूछा गया है, क्या हम उसमें कुछ अन्य तरीके से शुरुआत कर सकते हैं क्या। तो बहुत सारी चीजें शुरुआत जो है दिमाग में उठनी स्टार्ट हो जाती है जब भी हम आंसर राइटिंग के बारे में बात करते हैं। तो यहां पर सभी क्वेश्चंस के बारे में जो भी आपके दिमाग में उठते हैं यहां पर उस चीज के बारे में बात की जाती है। और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, टाइमिंग की प्रॉब्लम होती है कि सर टाइम के अंदर मैं क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाता हूं, उसके बारे में हम बात करते हैं। कोई भी आपका क्वेश्चन हो सकता है प्रिपरेशन करने के दौरान आपके सामने कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। यहां पर हम मेंस के सभी सब्जेक्ट, यदि आप किसी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो जैसे कि हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, इन ये सब्जेक्ट ले लीजिए। आप आई ए एस की तैयारी कर रहे हैं तो चारों जी एस पेपर के प्रत्येक सब्जेक्ट को यहां पर हम कवर कर रहे हैं। और कुछ बेहतरीन सी चीज जो है वो मेंस इसी प्रोग्राम के अंदर आने वाली है। वो क्या होगा कि पर्टिकुलर एक टॉपिक को हम कवर करेंगे। अभी दो क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, वहां पर हम अच्छे से समझेंगे कि ये पूरा माजरा क्या है, ये शॉर्ट नोट्स क्या होते हैं और ये टॉपर क्या करते हैं, इनका यूज कैसे होता है, वो तैयार कैसे होते हैं और कैसे हमारी हेल्प करते हैं।
वो सब चीज आपको एक क्लास के अंदर मिल जाएगा। यानी कि जिस टॉपिक को भी हम कवर करेंगे उस क्लास के अंदर, उस टॉपिक के बाद आप मेंस के बारे में सोचना छोड़ दीजिएगा, यानी कि वो सब कुछ उसमें कवर कर लेंगे, पीवाईक्यू कवर कर लेंगे, उससे संबंधित जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो कवर कर लेंगे, और उसमें हम कौन कौन से पॉइंट दे सकते हैं, कैसे दे देने से, सब चीजों के बारे में बात करेंगे। यानी कि उस टॉपिक को हम ऐसे कवर करेंगे कि वो क्लास देने के बाद आपको जरूरत नहीं रहेगी किसी भी चीज की। यानी कि होता है ना कि हम बहुत सारे फल फ्रूट्स खाते हैं, उसमें आपको जूस मिल जाएगा कि हाँ वो रखिए अपने पास, और वो क्लास आपकी ऐसे हेल्प करेगी कि वो एक शॉर्ट नोट्स है। ये सोचेगा कि वो टॉपर का जो है वो शॉर्ट नोट्स है, एक मार्ग है कि हाँ वो आपके पास है, बस उसका रिवीजन करना है, बाकी चीजें छोड़ देनी है। तो आइए इस क्लास की शुरुआत करते हैं। वो कौन से दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि पूछे गए हैं, ये पीवाईक्यू है, मेंस के अंदर ये क्वेश्चन आ चुके हैं दो हज़ार तेईस के अंदर। तो यहां से हम एक तो ये रहता है कि हाँ ये क्वेश्चन आए हैं तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, एक आइडिया लग जाता है कि हाँ ये टॉपिक है, माली संशोधन है, संविधान संशोधन के बारे में हम बात करते हैं, तो हाँ ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमें एक आइडिया लग जाता है मोटा मोटा, है ना। तो आइए बात करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है कि एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम का महत्व बताइए। नॉर्मल चीज पूछी गई है, एक संविधान संशोधन है और उसके महत्व के बारे में हमसे पूछा गया है। आगे क्या है कि यह किस हद तक संघवाद की उदार भावना को दर्शाता है, इसके ऊपर हमें बात करनी है, है ना। अब इसके लिए हमें क्या क्या चीजें चाहिए, यहां पर हम उस क्लास के अंदर एक अच्छे से बात करेंगे कि क्वेश्चन हमारे सामने आता है तो हमें उसके लिए क्या क्या चाहिए, क्योंकि उसका आंसर हमें लिखना है, है ना। तो उस टॉपिक में कोई भी टॉपिक हम पढ़ाएंगे उसमें आप ऐसी चीजें क्लियर हो जाएंगी ना आपकी कि बस फिर उसके उस टॉपिक के अंदर कुछ नहीं बचेगा। दूसरा क्वेश्चन क्या है, हम क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि संघीय सरकार द्वारा जो है उन्नीस सौ नब्बे के दशक के मध्य से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के उपयोग की कम आवृत्ति के लिए जिम्मेदार विधिक और राजनीतिक कारकों का जो है हमें विवरण प्रस्तुत करना है। दूसरा क्वेश्चन है। तो आइए अच्छे से बात करते हैं क्वेश्चन के ऊपर। पहला क्वेश्चन कि एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम का महत्व हमें बताना है, तो उसके महत्व के बारे में बात करेंगे। अब पर्टिकुलर एक नॉर्मल सी बात है, नॉर्मल सा हमारे सामने क्वेश्चन है कि एक सौ एकवें संविधान संशोधन, यानी कि इसके बारे में बताते हुए हमें शुरुआत करनी पड़ेगी। ये तो नॉर्मल सी बात हो गई। संविधान संशोधन टॉपिक है पॉलिटी का, है ना, तो वहां से ये क्वेश्चन आया है।
यह किस हद तक संघवाद की उदार भावना को दर्शाता है, सेकंड पॉइंट ये है। यानी कि नॉर्मल सी बात हो गई कि एक सौ एकवें संविधान संशोधन के बारे में बात करते हुए और सेकंड वाली बात को कनेक्ट करते हुए हम इसके पृष्ठभूमि को लिखेंगे। और सेकंड बात और फर्स्ट बात क्या है कि इसके महत्व के बारे में बात करनी है और ये किस हद तक जो है संघवाद की उदार भावना को दर्शाता है, कैसे इसमें समावेशन है, क्या क्या चीजें हैं, उन पॉइंटों के बारे में हमें बात करनी है। ठीक है, तो ये हम मुख्य भाग के अंदर लिखेंगे और फिर निष्कर्ष की ओर बढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। एक सौ एकवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने पूरे भारत में एक समान कराधान ढांचे की जो है वो स्थापना करते हुए वस्तु एवं सेवा कर की शुरुआत की। ठीक है, हो गई शुरुआत, उसके बारे में बता दिया हमने। इसने केंद्र सरकार और राज्यों के बीच जो है वित्तीय संबंधों को बदल दिया, जिससे जो है अधिक सहकारी और सहयोगी जो ढांचा है वो तैयार हो गया है ना। उस और चीजें बढ़ रही हैं जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अब हम बात किसके बारे में करेंगे, जो फर्स्ट पॉइंट था, जो मुख्य भाग के अंदर की महत्व के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं। वो कौन कौन से पॉइंट, वो कौन कौन सी बातें बताते हुए हम बता सकते हैं कि हाँ ये महत्व के बारे में हम बता रहे हैं। तो आइए वो पॉइंट दे लेते हैं क्योंकि यही चीज इंपॉर्टेंट है। कुछ राज्यों और प्रकारों में कराधान एक बोझिल प्रक्रिया हुआ करती थी, जिसे जो है अब ऑनलाइन हस्तांतरित कर दिया गया है, तो वो चीज खत्म हो गई है ना। दूसरा पॉइंट क्या है कि कर संबंधी प्रयासों के अतिरिक्त दोहराव को बहुत कम कर दिया गया है, जिसे जो है कराधान सरल हो गया है। दूसरा पॉइंट हमारा हो गया। मूल्यवर्धित कर के विपरीत जो है जो विनिर्माण या बिक्री के समय लगाया जाता था, यानी कि हम वैट की बात कर रहे हैं, जीएसटी एक गंतव्य आधारित कराधान प्रणाली है। ठीक है, तो उसके विपरीत है वैट सिस्टम, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। उसके बारे में कनेक्ट करते हुए हम बताया है कि ये कैसे इंपॉर्टेंट है, कि ऐसे उससे अच्छा है, है ना। सेवा कर, उत्पादन शुल्क जैसे जो है सभी करों को जीएसटी के अंतर्गत सम्मिलित किया गया, जिससे जो है भारत में कराधान एकीकृत हो गया। तो अगला पॉइंट हमारा ये हो गया। अन्य पॉइंट क्या क्या हो सकते हैं कि जीएसटी व्यवस्था के तहत करों की गणना जो है वो आसान हो गई। इससे क्या हुआ कि जिससे अनुपालन का जो है जो बोझ था वो कम हो गया। अन्य पॉइंट हो गया। अगला पॉइंट क्या कि जीएसटी माल की बाधा मुक्त आवाजाही को जो है वो बढ़ावा देती है। एक राष्ट्र एक बाजार एक कर आधार पर जो है एक कर का साकार करने में मदद करता है, है ना। तो ये हमारे पॉइंट हो गए। अब हम दिमाग में रखते हैं कि इनको वर्ड्स को कि हाँ हमें कितने वर्ड्स के अंदर आंसर देना है। अब मैंने आपको छह पॉइंट दिए हैं, आप चार का इस्तेमाल कीजिए, पांच का इस्तेमाल कीजिए अपनी वर्डिंग के हिसाब से। मान लीजिए आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और वहां पर एक सौ पच्चीस डेढ़ सौ के अंदर चीजें आ रही हैं, तो आप कम कर दीजिए, चार लगा दीजिए कि हाँ हमारे चार पॉइंट हैं जो आपको सही लग रहे हैं अपने क्वेश्चन में, जैसे क्वेश्चन पूछा गया है वहां पर चार जो है पॉइंट का यूज कर लीजिए, है ना। आगे बढ़ते हैं, अब बात किसी करते हैं कि संशोधन में परिलक्षित जो संवाद की उदार भावना है, यानी कि हमारा सेकंड पॉइंट जो मुख्य भाग का हिस्सा था, हमें पृष्ठभूमि के बारे में बात की और मुख्य भाग के अंदर जो फर्स्ट पॉइंट था महत्व, उसकी जो है पॉइंट कौन कौन से हम दे सकते हैं उसके बारे में बात कर ले कि हाँ हमारे ये ये पॉइंट हो सकते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, अधिनियम एक प्रावधान के साथ आया था जिसने राज्यों को जीएसटी के कार्यान्वयन के कारण होने वाले किसी भी नुकसान के लिए मुआवजा जो है वो दिया गया था। कि हाँ ऐसा नहीं कि हाँ ये चीज हम ला रहे हैं तो ये आप पे थोप दी गई है, अब आपको घाटा हो जो है हानि हो कुछ भी हो उससे हमारा कोई मतलब नहीं है, ये तो हमने लागू कर दिया, ऐसा नहीं था। उन्हें शुरुआत में चीज बोली गई थी कि हाँ शुरुआत में जो चीजें होंगी तो उसका मुआवजा जो है वो राज्यों को दिया जाएगा, है ना। तो ये भावना कहां पर जा रही है, संघवाद की ओर, है ना। जीएसटी परिषद में केंद्र और राज्य दोनों के सदस्य जो है वो शामिल है और निर्णय किस कैसे होते हैं, आम सहमति पर। पहले जो सैंतीस है निर्णय वो ऐसे ही आम सहमति से लिए गए हैं, आम सहमति से लिए गए हैं, है ना। इसलिए जो है सहकारी संघवाद को क्या हुआ, मजबूती मिली, है ना, उसने उसको मजबूत किया। और हम पॉइंट किसके दे रहे हैं, उसी चीज के पॉइंट दे रहे हैं। तो कैसे वो इस ओर जा रहा है, ये कैसे इस चीज के अंदर इन्वॉल्व हो रहा है, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, हम बहुत सारे पॉइंट्स यहां से देखते हैं कि हाँ कहां चीजें कनेक्ट हो गई, संघवाद की ओर कैसे वो कौन से पॉइंट हम देंगे। जीएसटी के बारे में हमसे बात कर रहा है, संशोधन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, उसके महत्व पूछे गए हैं, और उसके बाद हमसे कहां पर चीजें कनेक्ट कर ली गई कि ये चीज कैसे संघवाद को उदार भावना जो है उसके अंदर आती है, वो क्वेश्चन कैसे हो रहा है, वो कौन से पॉइंट आप दोगे। तो यहां से ही चीजें स्टडी जो है वो स्टार्ट होती है। आपने बुक पढ़े, नोट्स पढ़े, उसके बाद ये चीजें स्टार्ट हो जाती हैं, आपकी नॉलेज को फिर ऐसे रूप में ढाला जाता है। और यही तो इंपॉर्टेंट चीज है जो आप देखते हैं ना, क्लासेस देखते रहते हैं कि हाँ ये इतने बड़ा चैनल है, मैं नाम नहीं ले सकता यहां पर, वहां पर आपको अन्य चीजें प्रोवाइड कराई जाती है। देखिए ये चीज है, ये हुआ, ऐसा हो गया, है ना, वहां की फ्लाइट यहां पर उतरी थी, उन्होंने उसका विरोध किया, ये देखिए I R का मुद्दा है, I R का उसमें कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। और चीजें इतनी माइनर होती हैं, इतना कम कनेक्ट होता है वो आपके एग्जाम से कि आपका टाइम वेस्ट हो जाता है और आपको जो मूल चीज है वो मिल ही नहीं पाती। यहां से चीजें आपको भाई एग्जाम की तैयारी करनी है, वहां पर आंसर देना होता है। प्रीलिम्स दे रहे हो तो वहां पर भी आंसर देना पड़ेगा, उसकी तैयारी अलग तरीके से। मेंस दे रहे हो तो किसी क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना पड़ेगा, उसकी तैयारी उस तरीके से, है ना। तो वो चीजें तैयार करनी पड़ती हैं।
अब ऐसे कि हाँ वीडियो कुछ अन्य चीजें देख रहे हैं, हमें लग रहा है कि हम पढ़ाई कर रहे हैं मगर चल कुछ और ही रहा होता है। तो प्लीज इतना तो आपसे अपेक्षा कर ही सकते हैं कि भाई आप आई ए एस की या फिर किसी स्टेट पी सी एस की तैयारी कर रहे हो तो प्लीज आपके जो डिसीजन है वो वैसे हो कि हाँ मुझे क्या देखना चाहिए, क्या मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट है मेरे सिलेबस के लिए, और मैं जो प्रिपरेशन कर रहा हूं वो मेरे लिए इस तरीके से कहां पर लेके जाएंगी, क्या मेरी हेल्प कर रहे हैं वाकई। कुछ टाइम पीरियड में आपको अंदाजा लगना स्टार्ट हो जाता है कि मैंने एक क्लास या एक वीडियो इस तरीके की दस दिन पहले देखी थी, पांच दिन पहले देखी थी, क्या आज वो चीजें मुझे पता है, क्या वो मुझे कुछ ऐसा महसूस करा रहे हैं कि हाँ मैंने कुछ चीजें देखी थी और वो मेरे लिए अच्छी है। अंदाजा लग जाता है सिलेबस के अनुसार, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। जी एस टी के कारण जो है बढ़े हुए राजस्व ने केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के लिए अधिक वित्त सुनिश्चित किया, जिससे क्या हुआ कि बुनियादी ढांचे का विकास में मदद मिली। जी एस टी से जो है व्यापार में अंतरराज्यीय बाधाएं बहुत कम हो गई और जिससे देश भर में जो है व्यापार आसानी से संचालित होता रहा, है ना। ये पॉइंट हो गए हमारे। अब बात करते हैं निष्कर्ष की। देखिए, एक सौ एकवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के सिद्धांतों का लाभ उठाने वाले भविष्य की कल्पना करना जो है संभावित रूप से एक सहकारी संघवाद की भावना को पोषण कर सकता है। भारत में विधायी ढांचे में इस ऐतिहासिक संशोधन की जो है समायोजना क्षमता को सही मायने में दोहन करने और सामंजस्यपूर्ण रचनात्मक संघीय संबंधों का मार्ग बनाने के लिए जो है मौजूद चिंताओं को जो संबोधित करना महत्वपूर्ण है। अब क्या होता है, काफी बार जब हम आंसर राइटिंग करते हैं तो कुछ वर्डों को हमें हम पढ़ाई करते हैं ना बुक से, नोट से, है ना, और आपको बताते हैं तो कुछ वर्ड आपको यूज करने पड़ेंगे जो अच्छे वर्ड होते हैं। आप मान लीजिए इंग्लिश में लिखते हैं तो फिर इंग्लिश के, हिंदी में लिखते हैं तो कुछ अच्छे वर्ड, ताकि उनका आप इस्तेमाल कर सको, उनका यूज कर सको। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है कि संघीय सरकार द्वारा उन्नीस सौ नब्बे के दशक के मध्य से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। अब ये सोचिएगा कि जिनको यही नहीं पता कि तीन सौ छप्पन क्या है, तो फिर ये क्वेश्चन का आंसर उनके लिए क्या है, यही हो जाता है। वो क्या से भी आगे चला जाता है कि क्या क्या है, क्या ही चल रहा है, है ना। ये तो होगा कि जिसको यही नहीं पता कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन आखिर में है क्या, तो वो आंसर क्या देगा। ये तो उससे अगला पॉइंट हो गया, है ना। बेसिक तैयारी क्या है, बुक से आप पढ़ा कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है क्या। अब क्वेश्चन क्या है कि संघीय सरकार द्वारा जो है उन्नीस सौ नब्बे के दशक के मध्य से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के उपयोग की कम आवृत्ति के लिए, यानी कि बार बार इसका यूज नहीं हो रहा है, जिम्मेदार विधिक, कौन से विधिक और कौन सा राजनीतिक कारकों का विवरण जो है वो प्रस्तुत करना है।
वो दो कारक, वे दो कारण है ना, वो राजनीतिक है, है ना, विधिक है। तो दोनों कानून के बारे में और राजनीतिक सिस्टम के बारे में हमें बताना है कि हाँ ये कानूनी कारण है, ये राजनीतिक कारक है, उसके बारे में हमें बात करनी है। और कहां से, ये देखिएगा कि हाँ हमें उसके बारे में बात करनी है कि कैसे उसकी आवृत्ति जो कम हो गई है, उसके क्या कारण नहीं है, वे कानूनी कारण क्या है, वे राजनीतिक कारण क्या है, उसके बारे में बात करनी है। क्यों आवृत्ति हुई, यूज तो हो रहा था मगर कम कैसे हुआ, इसके पॉइंट है, है ना। अब शुरुआत करते हैं क्योंकि उसके बारे में हमें बात करनी है। किसके बारे में बात करेंगे? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, है ना भाई। आखिर बताएंगे ना उसके बारे में, शुरुआत करते हुए उस चीज के बारे में बताएंगे और फिर कनेक्ट करेंगे। तो आइए कनेक्ट करते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, क्योंकि देखिए जब हम बात करते हैं किसकी, संविधान की हम बात करते हैं, तो फिर हम उसके उनके बारे में सोचते हैं, है ना। पूरा कंट्री ये बात जानता है कि क्या योगदान उनका रहा था संविधान की रचना करने में, लिखने में, है ना। तो संविधान बनाने में उनका क्या योगदान है, तो उनकी बात यदि हम बोले कि हाँ वो इसके बारे में क्या बोल रहे हैं, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के बारे में उन्होंने क्या बोला है, किस तरह से जो है उनके बारे में उसके बारे में सोचते हैं, उनकी क्या विचार है इसके बारे में, तो शायद बात हमारी ऑथेंटिक लगती है और अच्छा लगता है पढ़ने में कि हाँ इनको कैसे अपना आंसर को हम प्रस्तुत कर रहे हैं, अपने आंसर को हमारा प्रस्तुतिकरण कैसा है ये थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो हम हर तरीके से देखते हैं कि हाँ डायरेक्ट कैसे लिख सकते हैं, किसी का किसी व्यक्ति को जो इसके बारे में नॉलेज है, जिसके बारे में कि हाँ ये विख्यात है, इसके बारे में कनेक्ट होते हैं, उनका यूज करते हुए हम अपना आंसर की शुरुआत कैसे कर सकते हैं, ये चीजें हम देखते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में राष्ट्रपति शासन से संबंधित प्रावधानों पर चर्चा करते हुए कहा कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत प्रदत्त कठोर शक्ति एक मर्द पत्थर बनी रहेगी। इसका उपयोग जो है केवल कब, अंतिम उपाय के रूप में ही किया जाएगा। हालांकि हुआ क्या अब, क्योंकि यहां पर खतरनाक लोग हैं, उन्होंने बोला कि भाई एक, एक हमें डाल दिए हैं चीजें, मगर ऐसा नहीं कि एक अंतिम उपाय है, ऐसा नहीं कि आप फर्स्ट उपाय इसी का इस्तेमाल करो, मगर परिस्थितियां तो चेंज होती हैं, चीजें आती हैं, है ना। राजनीतिक सिस्टम इस तरह की ही है, उससे प्यार है, किससे, कुर्सी से सबको प्यार है, उस पर बैठना है, लोग क्या क्या नहीं कर जाते उसके लिए। और आप देखिए आप क्या कर रहे हो, आप यह भी डिसीजन नहीं ले पा रहे हो जिस कुर्सी पे आपको बैठना है कि हाँ वो जो राह है, वो जो मार्ग है, वो मुझे, वो जो मेरी मंजिल है, और ये जो मार्ग है इस पे कैसे चलना है, किन चीजों को छोड़ना है और क्या चीज मेरे लिए अच्छी है, है ना। इतना डिसीजन तो लीजिए। क्या क्या हो रहा है कुर्सी के लिए, आप यहां से देखिए, मजा लेते हुए चीजों को पढ़ते हैं कि हालांकि हुआ क्या, ये प्रावधान राज्यों में उन सत्तारूढ़ राजनीतिक दलों के खिलाफ जो है घातक हथियार बन गए।
है ना, उनकी कुर्सियां छीनी गई। तो जो केंद्र में सत्तारूढ़ दल थे और वो उनसे अलग राज्यों के अंदर हैं, मान लीजिए केंद्र के अंदर सरकार है और राज्यों के अंदर कुछ अलग है, तो चीजें हुई फिर, है ना। खासकर कब, उन्नीस सौ साठ के दशक में अंत में जो है क्षेत्रीय दलों के उद्भव के बाद ये चीजें दिखाई दी। अब कनेक्ट करना है कहां पर, जब हम बात करते हैं मुख्य भाग की, जब उसकी किसी क्वेश्चन का आंसर हम लिख रहे हैं और हम कनेक्ट कहां पर कर रहे हैं, मुख्य भाग की ओर, कि हालांकि उन्नीस सौ नब्बे के बाद जो है निम्नलिखित कारणों के कारण अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के उपयोग में आवृत्ति में जो है वो कमी आई है। तो वो क्या क्या कारण है, वो विधिक और राजनीतिक कौन कौन से कारक हैं, क्योंकि हमसे वो पूछे गए हैं तो उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले हम बात करेंगे कानूनी कारक के बारे में। देखिए, एस आर बोम्मई मामले में जो है सुप्रीम कोर्ट ने फैसला आया और उसमें क्या क्या बोला गया कि राष्ट्रपति शासन लगाने का जो निर्णय है वो न्यायिक समीक्षा के अधीन किया जाएगा। आपकी बाप का सिस्टम नहीं यहां पर चल रहा है, ये भी इसी के अंदर ही आता है और इसका भी इलाज हम करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने बोला, है ना। संसद के पटल को बहुमत तय करने के लिए उपयुक्त मंच बनाया गया। राष्ट्रपति शासन को जो है उचित ठहराने वाले भौतिक साक्ष्य जो है उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी केंद्र पर है। ये किसने बोला? सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, है ना। तो उसके बारे में हमें बता दिया कि हाँ ये चीज, ये मामला था और उसके अंदर इस तरह की कुछ चीजें थी, अपने पॉइंट दिए और आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले के कुछ पॉइंट बता रहे हैं तो आपका आंसर कैसा होगा ये आप खुद सोच सकते हैं, है ना। अगला पॉइंट क्या है, हम न्यायिक सक्रियता के बारे में बात कर रहे हैं तो वो पॉइंट का इस्तेमाल करते हैं। न्यायिक जो है सक्रियता में वृद्धि और संविधान की बुनियादी संरचना के रूप में संवाद पर न्यायपालिका के जोर ने केंद्र सरकार को अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के प्रावधान का दुरुपयोग करने के लिए फिर से प्रशिक्षित किया। अगला पॉइंट हम क्या दे सकते हैं कि नागरिकों के नागरिकों में राजनीतिक जागरूकता बढ़ी। तीन सौ छप्पन के दुरुपयोग का जो है चुनावी प्रभाव जो है उन्होंने देखा कि आप इस तरह की चीजें करेंगे तो पब्लिक पागल है मगर उतना नहीं, वो भी जानती है कि ये क्या हो रहा है, है ना। अंतरराज्य परिषद के गठन से केंद्र और राज्य सरकारों के बीच जो है सहयोग बढ़ा और इसके बाद जो है I S C की बैठकों के दौरान सरकारिया आयोग की रिपोर्ट के कार्यान्वयन ने तीन सौ छप्पन के उपयोग में कमी लाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो अगला पॉइंट हमारा ये हो गया। अन्य पॉइंट क्या हो सकता है कि रामेश्वर प्रसाद बनाम भारत संघ, एक मामला और हम बता देंगे दो हज़ार छह का है। तो तीन सौ छप्पन के तहत जो है शक्ति एक आपातकालीन शक्ति है, न कि पूर्ण शक्ति है। सुप्रीम कोर्ट की इस तरह की व्याख्या ने जो है राष्ट्रपतियों को थोपने में मनमानी को सीमित कर दिया, है ना। हमने अपने पॉइंट बता दिए।
अब अन्य पॉइंट भी हमें बताने हैं, वो क्या है, राजनीतिक कारण है। वो उस कारक के बारे में बताते हैं कि हाँ कौन कौन से पॉइंट बता सकते हैं। राष्ट्रपति की सक्रिय भूमिका के बारे में बात कर सकते हैं कि क्या कि राष्ट्रपति के आर नारायण ने जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में यूपी राज्य में जो है राष्ट्रपति शासन लगाने की कैबिनेट की सिफारिश को जो है वापस कर दिया। पॉइंट बता दिया राजनीतिक कारक, है ना। अगला क्या है कि गठबंधन सरकार की उपस्थिति, है ना। उन्नीस सौ नब्बे के दशक के दौरान जो है केंद्र सरकार ने कई राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों के बीच जो है गहराई से विभाजित थी, जिससे निर्णय लेने के जो है प्रभावित किया और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के उपयोग के खिलाफ जो है प्रतिबंध के रूप में इसको काम किया है। इसने क्या किया, प्रतिबंध के रूप में जो है कार्य किया। अगला पॉइंट क्या है कि क्षेत्रीय सहयोग की तलाश रहती थी, क्योंकि आपको सरकार बनानी है। अब यदि आप सबके खिलाफ ये चीजों को यूज करेंगे तो फिर सरकार किसके साथ बनाएंगे, है ना। तो भारतीय राजनीति की अस्थिर प्रकृति और बढ़ती अवसरवादिता के कारण जो है राष्ट्रीय दल हमेशा क्षेत्रीय सहयोगियों की तलाश में रहते थे। इसलिए जो है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन को बार बार उपयोग करने के वो सावधान रहते थे कि इनके खिलाफ कर दिया फिर सरकार किसके साथ बनाओगे, है ना। राज्यपाल संविधानवाद की भावना का पालन किया। तमिलनाडु के पूर्व राज्यपाल सुरजीत सिंह बरनाला ने जो है राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश करने वाली रिपोर्ट केंद्र सरकार को भेजने से इंकार कर दिया। तो ये राजनीतिक कारक रहे, है ना। आपने अब जो मैं आपको पॉइंट दे रहा हूं वो आपको लगे कि हाँ ये उस टाइम पीरियड की बात हो रही है, तो प्रॉपर जो है बताया जा रहा है, प्रमाण दिया जा रहा है। ऐसा नहीं भाई कि हाँ राष्ट्रपति ने ये चीजें हुई हैं, राष्ट्रपति की सक्रिय भूमिका रही, एक नॉर्मल चीज नहीं, वो बताया कि किसने की और कब की, है ना। राज्यपाल का जो है संविधानवाद की बात करी तो कहां पर हुई और किन्होंने की, उसकी बात यहां पर चल रही है, है ना। तो वो किस टाइम पीरियड के दौरान जो है गठबंधन सिस्टम रहा है उसके बारे में प्रॉपर हम बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं निष्कर्ष की। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में मध्य से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के उपयोग में गिरावट भारत के विकसित होते हुए लोकतांत्रिक लोकाचार को जो है वो दर्शाती है, जबकि कानूनी हस्तक्षेपों ने आवश्यक जांच और संतुलन प्रदान किया। बदलते राजनीतिक परिदृश्य और क्षेत्रीय दलों के उदय गठबंधन राजनीति की जो है गतिशीलता की विशेषता है और इस प्रावधान के विवेकपूर्ण उपयोग को जो है सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण नहीं है और आगे इसकी आवृत्ति और कम हो इसके लिए हमें कार्य करने होंगे, इस चीज की हमें आवश्यकता है, है ना। तो हमेशा पॉजिटिव निष्कर्ष लिखना कैसे हम प्रस्तुत कर सकते हैं, बहुत सारी चीजों को हम बताएंगे। और जो क्लास मेंस की आने वाली है वो वाकई एक रामबाण है। यदि वाकई आपको मेंस क्रैक करना है, है ना, वो जो आप सुनते हैं सोशल मीडिया पे या फिर आप सुनते हैं मुखर्जी नगर में आप रहते हैं कि वो शॉर्ट नोट्स जो टॉपर तैयार करते हैं वो कैसे होते हैं, वो शॉर्ट नोट्स कहते होते हैं, वो टॉपिक को हम कैसे तैयार करूं, मैं बुक को बार बार रिवीजन करता हूं, मैं नोट्स को बार बार रिवीजन करता हूं, क्वेश्चन मेरे सामने आता है तो फिर आंसर क्यों नहीं, और वो जल्दी आंसर क्यों नहीं, मैं शॉर्ट चीजें में कैसे तैयार नहीं कर सकता कि हाँ वो एक आधार मैंने तैयार कर लिया, अब उसके बाद मेरी ये चीजें हो जाएंगी तो बस मजा आ जाएगा। वो टॉपिक मैं वैसे तैयार कर लूं ताकि उस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आए तो मैं आंसर दे पाऊं। वो चीज आने वाली है और वो वाकई आपको कहीं नहीं मिलेगी, चाहे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, कोई नोट्स नहीं मिलेगा, फिर आप लाखों की फीस देकर किसी इंस्टीट्यूट में हो, वहां पर भी वो चीज नहीं मिलने वाली। वो अपने आप से तैयार होती है और वो यहां पर यूट्यूब पे पहली बार आने वाली है, हम प्रोवाइड कराने वाले हैं और वो भी फ्री में। तो प्लीज फ्री की चीज जरूर है मगर कदर कीजिएगा, प्लीज शेयर भी कीजिएगा ताकि अन्य लोगों तक ये चीजें पहुंच सके, क्योंकि काफी बार क्या होता है कि फ्री की चीज की कदर नहीं होती है ना, कि ये तो चीज नॉर्मल है यार, मुझे मिल गई, एक दो लाख रुपए दूंगा तो वो चीज मुझे मिलेगी तो मैं इसकी कदर करूंगा। वो मत करना, क्योंकि हम चीजों को प्रोवाइड कराना चाहते हैं, आपकी हेल्प करना चाहते हैं, तो प्लीज उस चीज की भी कदर कीजिएगा, ठीक है नहीं। वो वाकई बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस होने वाली है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। मैं इसलिए आपको बोल रहा हूं कि वो वाकई आपके लिए, मेंस के लिए, कि यदि आप चाहते हैं कि मैं आई ए एस क्रैक कर सकूं क्योंकि मेरे पास फीस नहीं है उस तरीके की, या फिर आपके पास आप कहीं भी इंस्टीट्यूट में पढ़ाई कर भी रहे हैं ना, तो भी आपके लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है, वहां पर नहीं मिलेगी वो चीज। तो प्लीज वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट करते रहिएगा, हमें अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching, धन्यवाद।